देखिए, ये एफआईआर एक जनवरी 2014 को गोमती नगर थाने में दर्ज हुआ था। 14 से लेके 18 आ गया, चार साल बीत गए और माननीय योगी जी की भी सरकार 16 महीने रही है और अभी तक इस पर ना कोई कार्रवाई हुई और ये मामला पूरी तरीके से ठंडे बस्ते में रहा। अब लोकसभा के चुनाव आ गए हैं और भारतीय जनता पार्टी के जो संस्कार और उनकी कार्य प्रणाली की जो संस्कृति रही है कि विपक्ष के लोगों पर ईडी, सीबीआई तमाम चीज़ें छोड़ देते हैं, उनको तरह-तरह से प्रताड़ित करते हैं, जेल भेजने की कार्रवाइयाँ करते हैं, तो इससे इनकी मंशा पर तो प्रश्न चिन्ह उठता है कि ये नैतिक कार्रवाई है, नीतिगत कार्रवाई है या बदले की राजनीति है। बदले की राजनीति और आगामी चुनाव को लेकर विपक्ष को डराने की साजिश है। माननीय हाई कोर्ट का पूरी तरीके से सम्मान है और हाई कोर्ट।
सकता है स्मारक घोटाले में कार्रवाई?
बिल्कुल दबाव हो सकता है, दबाव बन सकता है, लेकिन भी भारतीय जनता पार्टी, देखिए अगर आपने गौर करें तो भारतीय जनता पार्टी का सारा ध्यान, सारा केंद्र, जो क्रिटिसिज्म है, उनकी आलोचनाओं का केंद्र बिंदु समाजवादी पार्टी और कांग्रेस है। बसपा बहुत पीछे है, बसपा पे वो बहुत तेज हमला नहीं करती भारतीय जनता पार्टी। बसपा के ऊपर, मायावती के ऊपर बहुत तेज हमला नहीं करती, उनके ऊपर हल्के फुल्के, चूँकि अपोजिशन में है तो कुछ ना तो कुछ तो बोलना है, तो हल्के फुल्के ढंग से बोलते हैं। लेकिन जितनी तेज़ी से और जितनी आक्रामकता से कांग्रेस और सपा के खिलाफ वो बोलते हैं, उनकी आलोचना करते हैं, वैसी मायावती और बसपा के खिलाफ नहीं करते हैं। उन्हें ये लगता है कहीं ना कहीं, जैसे कि मध्य प्रदेश में और छत्तीसगढ़ में अब सामने भी आने लगा है कि अल्टीमेटली मायावती उनकी मदद करेंगी, चाहे वो प्रत्यक्ष रूप से हो चाहे परोक्ष रूप से हो। अभी परोक्ष रूप से मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में उन्होंने मदद करने की कोशिश की है, और अगर वो नहीं भी कहें तब भी ये साफ जाहिर है कि उससे भारतीय जनता पार्टी को लाभ हो रहा है।
चौदह अरब से अधिक के स्मारक घोटाले में हाईकोर्ट ने जो टिप्पणी की, उसका जाँच एजेंसियों की पूरी प्रक्रिया में तेजी तो आएगी, लेकिन इस टिप्पणी का सियासी असर भी देखने को मिलेगा। आगामी लोकसभा चुनाव में bsp के ऊपर कहीं ना कहीं इसी विजिलेंस के सहारे बीजेपी दबाव बनाने की कोशिश करेगी, तो वहीं दूसरी ओर समाजवादी पार्टी भी मायावती को इस बात का हवाला देगी कि अखिलेश यादव सरकार में एफआईआर दर्ज होने के बावजूद कार्रवाई ठंडे बस्ते में डाली गई। Etv bharat के लिए लखनऊ से संतोष कुमार।